समाजवादी पार्टी मतलब गुंडा गर्दी की पार्टी है तो वो माफियाओं से नहीं मिलेंगे, माफियाओं के लिए बात नहीं करेंगे तो करेंगे क्या आप तो जानते ही हैं समाजवादी पार्टी बाहुबलियों और गुंडों की पार्टी है इसलिए अखिलेस यादो जब भी आते हैं वो बाहुबलियों से ही और गुंडों से ही मिलते हैं आईए हम इन से जानते हैं समाजवादी पार्टी के यन्यता है इस पर सुझी सिंजी का क्या कहना है जिस तरह से दिने सलालियादों ने आजमगड में जीत दर्ज की और इस तरह से बयान दे रहा है कि समाजवादी पार्टी गुंडे और मवालियों की पार्टी है तो इसक तो उस टिपड़ी से आपको दिखाई दे रहा है कि उनके अंदर मेस्चुरिटी नहीं है वही रामाकांति आदो जी इससे पहले जब भाजपा से सांसदी का चुनाव लड़ रहे थे आजमगर से तब वो क्या थे तब तो मोदी जी आके उनके गुडगान कर रहे थे तब त आते यादो जी सपा में आगा है सपा के से विधायक है तो अब उनको वह गुंडा लगने लगें उनको वह क्रिमिनल लगें तो भारती जनता पार्टी की यह नीत है रीत है कि जो भी उनके दल में जाता है वो सर फेकसल से धुल जाता है और वो धुल के वह इमांदार स्व अजवादी पार्टी का वहां पर गड़ है क्या फरक पड़ा इस पुर्वांचल की राजनीत में देखिए उप चुनाओ में आपने देखा किस तरह सर्ता पच्छ ने दुर प्योग किया कितने से चुनाओ जीते पांच यह जार चुनाओ जीते एक लोग सभा का चुनाओ तो कहीं न कहीं जो ओटो को मतदान करने से रोकना था मुसलिम बहुए लाकों में लोगों को पोलिंग बूर तक नहीं पहुच पाएं लोग और भारती जनता पार्टी की करनी और कथनी में हमें सांतर रहता है दो साल के लिए सांसाथ बने हैं और भाई मैं भी अगरा करता हूं कि जितने वादे उन्होंने किये हैं और 2024 से पहले आजमगड़ में पूरा करें तो आजमगड़ की जनता 2024 में उनको जवाब देने का काम करें अक्सर देखा गया है निरहुआ की बात कर लें अक्सर वह सीधे सीधे अखिलेस यादो पर हमलावर रहते हैं पिछले बार जब आये थे बयान दे कर गये थे गड़ को गड़ ही बना कर छोड़ दिया है अखिलेस यादो इसको कैसे देखते हैं आप आजमगड़ में जितना विखास कारे हुआ किसी भी चौराय पर चले जाए कोई भी रोड चले जाए सारी रोड चौराय यहां तक कि सव बेटका अस्पताल पीजी आई यह अखिलेस यादो जी ने बनाने का काम किया अगर आजमगड़ में समामजवादी पार्टी द्वारा कराए गए काम को हटा दीजिए तो सुन हैं इन लोग के पास गिनाने को तो भारती जनता पार्टी के पास कोई काम नहीं है साथ सा इसक आजमगड़ की जनता हुआ बार्ती का पार्टी का काना यह है कि जहां जनता वो देकर सरकार नहीं बनाती है वहाँ CVI चली जाती है, वहाँ ED चला जाएगा, वहाँ income tax चला जाएगा और विपच्छी नेताओं को, ये बताएए कि पिछले 10 सालों में एक भारती जनता पार्टी के नेता के गर्द E.D. पहुची है, क्या भारती जनता पार्टी में सब सही है, एक भी बरश्ट अचार न लेकिन भारती जनता पार्टी ने सरफेक्सल से उनको धुला, भारत का ग्रिव मंत्री बना दिया, उनकी नजर में सब अच्छा है, तो जो जिस विचार धारा से आया रहता है, उसको कहीं न कहीं प्रलिच्छित होता है, तो ये लोग सोचते हैं कि डरा के, धमका के, अपन मोटो सिद्ध कर लें, लेकिन अभी आपने देखा न, बिहार में, बिहार की जनता को देखे, बिहार की नेताओं को देखे, EDCVI के लाग शापे के बावजूद, आज पार्टी सरकार से बाहर है, इसी तरह एक दिन आएगा, कि इनकी EDCVI धरी की धरी राज आएगी, आम जन देखे गा, इसका 2024 के चुनाओं पे, क्यों ने दिखेगा, सर, बिहार में, आप चलिये जाएए, नितिश कुमार और लालू प्रशाद यादो जी, सहित, जो भी आठ दल गडबंधन में है, आप देखिएगा कि लोग सभा के चुनाओं में, बिहार में जितनी भी सिटे र रहेंगे, कहीं न कहीं दिल्ली की कुर्शी पे वही सक्स बैटेगा, जिसको समाजवाद में विश्वास हो, जो संप्रदाइक सक्ति उसके खिलाफ लड़ना जानता हो, जो सेक्यूलर हो, ऐसा वक्त दिल्ली की कुर्शी पे आपको बैठा हो, 2024 में नजर आएगा, तो ये पूरो बलाग परमुक सुझी सिंग, आप देख रहे हैं ते माउतक, मैं संजय, नमस्क्राइब